तो welcome back friends, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel M P board English में। तो दोस्तों अब हम class twelfth के जो सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है swami and friends वाला पार्ट है, उस पर टॉपिक पर वीडियोस बनाएंगे, जो कि आपके नाइन वीडियोस रहेंगी, जो कि रेगुलरली अपडेटेड रहेंगी, जो कि ट्यूसडे और सैटरडे को अपडेट की जाएंगी। तो दोस्तों ये जो आ, swami and friends का पार्ट फर्स्ट है Monday morning. तो दोस्तों Monday morning को स्टार्ट करते हैं, जिससे कि मैं आपको बुक से समझा रहा हूँ। आप बुक को अपने आ, अपने आगे रख के और जैसे मैं लाइन बाय लाइन पढ़ता जाऊँ, हिंदी ट्रांसलेशन सुन सुनाता जाऊँगा, आप बुक को पढ़ते जाइए और सुनते जाइए, जिससे आपको समझने में कोई दिक्कत नहीं आएगा। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। यह वही Monday morning है जब स्वामी को बड़ी दिक्कत होती है। वह बड़ी दिक्कतों के बाद अपनी आंखें खोलता है मंडे को स्कूल जाने के लिए, क्योंकि उसको सैटरडे और संडे को बड़ी मौज मस्ती से गुजारे हैं होते हैं और उससे मंडे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है, बिल्कुल पसंद नहीं होता है, क्योंकि उसको स्कूल जाना पड़ता है और बहुत सारे काम करने पड़ते हैं। वह रेडी होके और स्वामी आठ बजे बड़ी ही मुश्किलों से आँख खोलता है तो उसे रूम के डेस्क पर सारी चीज़ें फैली मिलती हैं, जैसे कि उसकी cap, coat, slate, ink bottle और बुक्स। उसके बाद जब वो होमवर्क करने बैठता है और उसका होमवर्क मैथ्स का होता है, जिसमें उसको पांच पजल सॉल्व करने होते हैं प्रॉफिट और लॉस के। english में उसे एक लेसन का फ्रंट पेज पूरा लिखना होता है और उसकी सारी डिक्शनरी मीनिंग्स और टिपिकल वर्ड्स लिखने होते हैं। और जो फिर उसके बाद ज्योग्राफी का होमवर्क करना होता है है होमवर्क कंप्लीट करने के बाद दो घंटे बाद वह बाद जब स्वामी स्कूल के लिए रेडी होकर जब स्कूल पहुंचता है और देखता है कि बड़े ही गुस्से वाली नज़रों से उसके class टीचर वेदनायम उसकी ओर देख रहे हैं और class में से और स्वामी देखता है कि class में पहुंचते ही टीचर्स के लेफ़्ट हैंड पर जो एक लंबी सी खिड़की बनी हुई है जिसमें ट्रेन एम्बैंकमेंट दिखता है। जो एम्बैंकमेंट है उसको अपन जैसे ट्रेन की पटरी के आसपास दीवारें बनी होती हैं उनको ट्रेन एम्बैंकमेंट कहते हैं। जिससे जिस देखता है जिससे होकर साढ़े बारह बजे मालगाड़ी गुजरती है बड़ी स्पीड से, जो कि सरयू नदी के के पुल पर से एक घंटा बड़ी गुजरती है। एक घंटा बड़ी शांति से गुजरने के बाद जब टीचर कहते हैं लाइए होमवर्क दिखाइए, तो स्वामी अपनी सीट से कूदकर वहाँ पहुँचता है जहाँ होमवर्क चेक हो रहा होता है। जब टीचर होमवर्क चेक कर रहे होते हैं स्वामी ने होमवर्क कैसे किया है, तो वे दो देखते हैं कि स्वामी के सारे सम गलत हैं। स्वामी को उसके मैथ्स टीचर बिल्कुल पसंद नहीं है। और जब टीचर पाते हैं कि स्वामी ने सारे सम गलत किए हैं तो उन्हें बड़ा गुस्सा आता है और वे स्वामी के कंधे पर मार देते हैं, तो स्वामी का कंधा दर्द होने लग जाता है। उसके बाद जब स्वामी को नेक्स्ट लेक्चर होता है, हिंदी के टीचर बहुत अच्छे हैं जिनका नाम डी पिलाई है, जो स्वामी को बहुत पसंद थे। दूसरे दिन जब जैसे अपना फर्स्ट डे तो कंप्लीट हो गया, अब नेक्स्ट डे दूसरे दिन स्वामी जब स्कूल आता है तो वह करीब आधा घंटा पहले ही स्कूल आ चुका होता है। बेल बजने से पहले, जो असेंबली की बेल होती है उससे पहले वो आधा घंटा पहले आ चुका होता है। और वे सभी इंटरवल और वे सभी इंटरवल में खेल खेलने में टाइम स्पेंड करते हैं। डेली ऐसा ही होता था, पर आज की कहानी कुछ और है। जब इंटरवल के बाद में बच्चे खेलने पहुंचे तो स्वामी कुछ सोच में डूबा हुआ था। स्वामी की जो स्कूल लाइफ थी वो थोड़ी प्रॉब्लमेटिक थी, लेकिन उसके थोड़ा पार्ट जो उस अच्छा था वो केवल उसके फ्रेंड्स की वजह से था। आ, स्वामी के वो चार दोस्त जिन पर उन्हें बड़ा कॉन्फिडेंस और विश्वास था, वो चार दोस्त थे Somu, Shankar, Mani and Samuel. Samuel the pea means मटर, जिसमें सोमू class का मॉनिटर था, काफ़ी अच्छा और वो बड़े ढंग से, बड़े ठंडे दिमाग से दिमाग का था। और मनी जो था वो अपने आप को बड़ा गुस्सैल और काफ़ी टफ भी था, अपने आप में बड़ा गुस्सैल और काफ़ी टफ था। वो class के में सबको परेशान करता था और कहता था कि उसकी जो पावर है उसके छोटे एक गधे में है, गधा जो हनुमान जी का जो गधा होता है सोटा, उसमें है, उससे वह किसी भी बच्चे का सिर फोड़ सकता है या कंधा तोड़ सकता है जो उससे लड़ेगा। और स्वामी मनी उस टाइम class का ओवरलॉर्ड था और मनी और स्वामी का मनी स्वामी का बेस्ट फ्रेंड था। स्वामी मनी के अंडर में सेफ अपने को सेफ फील करता था। शंकर बहुत ही ब्रिलियंट बॉय था class का, जो कि स्वामी के का तीसरा दोस्त था। स्वामी का शंकर बहुत ही इंटेलिजेंट स्वामी स्वामी का शंकर बहुत ही इंटेलिजेंट बॉय था, सारी प्रॉब्लम्स को झट से सॉल्व कर देता था। उसके लिए english नॉर्मल थी वो, और सारे क्वेश्चन इजीली सॉल्व करता था उसके लिए। और उसको सारे नक्शों, सारे देशों के नाम पता थे और वो खुली class में टीचरों से fluent directly English to English बात कर सकता था। अब जो स्वामी का जो चौथा फ्रेंड था वो है सैमुअल the मटर। स्वामी और आखिरी दोस्त था सैमुअल, जिससे सब लोग मटर कहकर चिढ़ाते थे। वो पढ़ने में ज़्यादा आउटस्टैंडिंग नहीं था, मतलब हम कह सकते हैं कि वह स्वामी की तरह ही था पढ़ने में। सैमुअल सभी दोस्तों से केवल एक ही बॉन्ड से जुड़ा हुआ था, वो था हंसी, हंसी के बॉन्ड से जुड़ा हुआ था। सैमुअल और स्वामी ज़्यादातर सेम ही थे। सभी फ्रेंड्स सारी उल्टी सीधी चीज़ें और प्रैंक्स वगैरह खेलते थे, सभी साथ में ही किया करते थे और एक दूसरे के साथ मस्ती से टाइम स्पेंड करते थे और स्कूल में पढ़ते थे। तो दोस्तों इस ये चैप्टर यहीं पर फिनिश होता है। आप आप नेक्स्ट चैप्टर की वीडियो आपके लिए अवेलेबल करवा दी जाएगी। आप हमारे चैनल से जुड़े रहिए और अगर आप।